हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ सुपर टेस्टी यम्मी वाला एकदम मज़ेदार गोभी और मटर का रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही आसान है और यूनिक है और मैं ना आपको एक ट्रिक बताऊँगी इस रेसिपी में, जिससे क्या होगा ना आपका गोभी ज़्यादा गीला नहीं होगा। जैसे कोई कोई बोलते हैं ना हमारा गोभी ऐसे चिपक गया, मतलब गीला हो गया, आ, तो ज़्यादा ओवर कुक हो गया, ऐसे कुछ भी नहीं होगा, एकदम एक एक दिखाई देगा और इतना टेस्टी बनेगा ना। मेरा वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच करिए। अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगे तो please like comment and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले। और ये ना खाने में बहुत ही टेस्टी है, आप चावल का साथ रोटी का साथ किसी का साथ ही मज़ा ले सकते और बहुत ही हेल्दी रेसिपी और स्पाइसी टेस्टी रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं और प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करिए, स्किप बिल्कुल भी ना करें। बहुत ही यूनिक रेसिपी और मसाला बहुत ही कम लगेगा इस रेसिपी में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए मैंने 600 ग्राम होगा गोभी लिया। तो गोभी को मैंने इस तरीके से बड़ा साइज में कट किया और जो ये जो होता है ना, ये जो हार्ड वाला पार्ट होता है उसको ना इस तरीके से हम कट कर देंगे, क्योंकि फूल तो पक जाता है जल्दी लेकिन ये पकेगा नहीं, बहुत ही लेट होगा, ये हार्ड होता है, इसलिए इस तरीके से कट करेंगे तो इससे क्या होता है जल्दी कुक भी होगा और अंदर तक ना मसाला जाएगी और मसाला का फ्लेवर बहुत ही खाने में अच्छा लगेगा। और इस साइड मैंने जो कट करके रखा है, ये जो सॉफ्ट होता है ना, सॉफ्ट पार्ट गोभी का, उसको मैंने कट करके लिया। तो अपना इसमें आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन ना आलू मैंने नहीं लिया, बस गोभी और मटर ही बनाऊंगी। तो ये देखिए एक बाउल में मैंने रख दिया और ये गर्म पानी डाल दिया। गर्म पानी डालने से क्या होता है ना, जब गोभी का गंदगी रहता है और कीड़ा कीड़ा भी रहता है तो अच्छा से क्लीन हो जाएगा, अच्छा वॉश भी हो जाएगा, हल्का सॉफ्ट हो जाएगी। तो इसमें जाएगी नमक। देखिए मैंने आधे चम्मच नमक लिया और, और आधे चम्मच करीब इसमें जाएगी हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर नमक देने से क्या होता है ना, जो कीड़ा वीड़ा होता है ना ऊपर आ जाएगी और अच्छा से वॉश भी हो जाएगा। तो इसमें ना ऐसे ही पानी में भीगने छोड़ देंगे, भीगने के लिए आ, तीन से चार मिनट, ज़्यादा नहीं, तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। चार मिनट हो गया, चार मिनट बाद ना पानी से निकाल देंगे और देखिए अच्छा से वॉश करके ना एक बाउल में रखेंगे और इसमें जाएगी कुछ मसाला। तो मैंने नमक लिया, देखिए नमक डाल दिया आधे चम्मच से कम, और हल्दी पाउडर भी इसे आधे चम्मच से कम मैंने लिया और मिर्ची पाउडर भी ये तीखा वाला लिया। और ये ना कश्मीरी वाला रेड चिल्ली पाउडर लिया और ये ना बेसन मैंने लिया दो चम्मच। बस बेसन देने से क्या होता है ना, एक एक पूरा जब हम फ्राई करेंगे ना, पूरा एक एक रहेगा और उसका जो ग्रेवी का थिकनेस बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसलिए ज़रूर डालिए बेसन। तो देखिए मैंने अच्छा से मिक्स कर दिया और तेल भी गर्म होने के लिए कढ़ाई में छोड़ दिया था, गैस पे चढ़ा दिया था। तो देखिए तेल भी मेरा गर्म है। तो ये ना सरसों का तेल मैंने लिया और सरसों का तेल से बनाने से बहुत ही अच्छा लगेगा। इस रेसिपी को ज़रूर सरसों का तेल में ही ट्राई करिए। तो देखिए मैंने गोभी को डाल दिया इस तरीके से और इसको ना गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे।
गोभी को ना चार मिनट तक ही
फ्राई करेंगे, चार मिनट से ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। और ये ना चार मिनट में ही अच्छा से फ्राई हो जाएगी। तो ये देखिए चार मिनट बाद कितना अच्छा से गोल्डन ब्राउन हो गया और इस तरीके से होना चाहिए। तो ये देखिए मैंने तेल से निकाल दिया और उसी और उसी कढ़ाई में ही मैं बनाऊँगी मसाला। तो इसलिए दो से तीन चम्मच और मैंने ऑयल ऐड किया। ऑयल जैसे गर्म हो जाएगी, एक मैंने बड़ा वाला इलायची लिया, तीन हरी इलायची लिया छोटा वाला, एक टुकड़ा लिया दालचीनी और चार से पाँच काली मिर्च लिया और दो तेजपत्ता लिया और एक से दो चुटकी हींग डालेंगे। देखिए मैंने हींग डाला दो से तीन चुटकी और इसमें जाएगी आधा चम्मच जीरा। बस ये खड़ा मसाला जैसे चटक जाएगी, इसमें जाएगी प्याज। और प्याज ना मैंने एक मीडियम साइज प्याज को चप करके लिया और ज़्यादा इसमें मसाला यूज नहीं होगा, बहुत ही कम मसाला से मैं बनाऊंगी। तो ये देखिए मैंने प्याज को इस तरीके से चप करके लिया और प्याज को अच्छा से भुनाई करेंगे दो मिनट तक। तो जब तक प्याज भुनाई हो रहा है इधर हम मसाला बनाएंगे। तो एक कटोरी मैंने लिया, देखिए कटोरी में जाएगी इसमें हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर मैंने आधे चम्मच लिया देखिए, और धनिया पाउडर एक चम्मच मैंने लिया और उसके बाद जाएगी काश्मीरी वाला रेड चिल्ली पाउडर एक चम्मच और ये ना सब्जी मसाला मैंने लिया देखिए एक चम्मच बस। और इसमें जाएगी दही। तो आपका पास फ्रेश दही है तो आप इसमें ले सकते हैं, ज़्यादा खट्टा दही मत लिए। आ, तो ये देखिए डेढ़ चम्मच मैंने दही लिया और दही मेरा बहुत ही गाढ़ा है तो इसलिए मैंने पानी दो चम्मच ऐड किया और अच्छा से उसको फेंटेंगे मिक्स करेंगे और ये एक मसाला हमारा बनके तैयार हो गया दही मसाला। तो देखिए पूरा रेस्टोरेंट स्टाइल ही बनेगा, सच में बहुत ही टेस्टी बना था, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो ये देखिए सुनहरा कलर हो गया। तो इसमें जाएगी अदरक और लहसुन, मैंने ये दरदरा कूट के लिया, पेस्ट नहीं बनाया, कूट के ही लिया। तो इसको हम फ्राई करेंगे। तो उसके बाद जैसे गोल्डन ब्राउन हो जाएगी मसाला।
तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया तो इसमें मैंने डाल दिया ये मसाला का घोल, जो दही वाला मसाला घोल। तो अच्छा से उसको भुनाई करेंगे आ, दो मिनट तक और गैस का फ्लेम ना अभी लो रखेंगे, दही डाला है ना। तो ये देखिए दो मिनट बाद तेल छोड़ने लग गया तो इसमें जाएगी टमाटर का प्यूरी। एक टमाटो पर लाल वाला टमाटो को मैंने प्यूरी बना के लिया। तो इसमें थोड़ा लीड देकर ना दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे और तीन मिनट बाद ये देखिए मसाला का आ, कलर कितना अच्छा आया है और मसाला अच्छा से भुनाई हो गया।
और
तो इसमें जाएगी मटर, ये फ्रेश मटर मैंने लिया आधी कटोरी देखिए। और मटर को भी इस तरीके से हम भुनाई करके ना इसमें क्या करेंगे ना लीड दे के दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे और ये कुक भी हो जाएगी। और ये तीन मिनट बाद देखिए मसाला का साथ अच्छा से मटर भी सॉफ्ट हो गया। और अभी क्या करेंगे ना फ्राई किया हुआ गोभी को मैंने डाल दिया देखिए। और इस तरीके से कंटिन्यू तीन मिनट तक चलाइए, मसाला का साथ अच्छा से भुनाई करिए देखिए इस तरीके से। और कंटिन्यू और बहुत जितना अच्छा से भुनाई करेंगे मसाला का साथ उतना ही स्वादिष्ट बनेगा सब्जी। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई करिए इसमें। तो इसमें तो ज़्यादा मसाला वगैरह यूज भी नहीं हुआ। देखिए कितना कम मसाला से बहुत ही बेसिक मसाला इसमें यूज हुआ है और बहुत ही आसान रेसिपी है। तो बस अच्छा से भुनाई हो गया और अभी जाएगी गर्म पानी। मैंने पानी को ना गर्म करके मैंने डाला। देखिए आपका हिसाब से आप इसमें आपको कितना तरी चाहिए और हिसाब से आप पानी इसमें डालिए। और जब भी तरी बनाओगे तो गर्म पानी डालिए तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। अब बॉईल भी आ रहे तो इसमें जाएगी कस्तूरी मेथी मैंने डाल दिया देखिए, और स्वाद अनुसार नमक। और अभी ना पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम करके लीड दे के छोड़ देंगे और पाँच मिनट बाद ये तो देखिए इसमें जाएगी गरम मसाला। आ, गरम मसाला मैंने आधी छोटा चम्मच मैंने डाला और गरम मसाला डाल के पाँच मिनट के लिए कुक होने के लिए छोड़ दें। और ये याद रखना गैस का फ्लेम अभी बिल्कुल लो रखेंगे और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। अब पाँच मिनट बाद मैंने गैस का फ्लेम पूरा ऑफ करके ये देखिए फाइनल लुक और कलर भी कितना अच्छा आया है और ग्रेवी का थिकनेस देखिए। और लास्ट में जाएगी कटा हुआ धनिया पत्ता छोटा छोटा चॉप करके मैंने डाल दिया। बस फाइनल मेरा। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही पसंद आएगी। आप ना ज़रूर ट्राई करिए एक बार। और ये देखिए मैंने लंबाई लंबाई में कट करके एक मिर्ची को कट करके मैंने ऊपर डाल दिया, देखने में अच्छा लगेगा और फ्लेवर भी अच्छा आएगा कच्चा जो मिर्ची का। तो देखिए फाइनल लुक देखने में जैसे है खाने में उतना ही टेस्टी है। एक बार ज़रूर ट्राई करिए और आपका घर वाला ना पूरा खुश हो जाएँगे इस तरीके से।
इस तरीके से बना करके ज़रूर खिलाए। और पूरा रेस्टोरेंट से भी वो ज़्यादा टेस्टी बना था सच में। और ये गोभी देखिए एक एक पूरा खिला खिला है और ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं हुआ है। देखिए इस तरीके से आप भी बनाए तो ऐसे ही बनेगा। और आप ना चावल का साथ, रोटी का साथ, पराठा का साथ, किसी का साथ भी खाइए, मज़ा आ जाएगी। सच में बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिए। और वीडियो को ना पूरा फुल वॉच करिए, स्किप बिल्कुल भी ना करें। और आपका पास बटर है तो ऊपर आप लास्ट में बटर भी थोड़ा डाल सकते और ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगेगा बिना बटर में भी। तो देखिए कलर जैसे है और रेसिपी भी ऐसे ही।